आज मैं आपके संग बहुत ही टेस्टी missi roti की recipe शेयर कर रही हूँ। बहुत ही सॉफ्ट बन कर के तैयार होती है और बिल्कुल तंदूर वाला फ्लेवर आता है। तो चलिए बनाते हैं missi roti. Welcome to amazing kitchen recipes. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो यहाँ पे missi roti बनाने के लिए मैं 1 कप ले रही हूँ गेहूँ का आटा। इसी के साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ 3/4 कप बेसन। तो बेसन आपको छान के लेना है और मैंने आटे को सीव नहीं किया है, छाना नहीं है क्योंकि आटा पैकेट वाला है, उसे छानने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बट आपको बेसन ज़रूर छान लेना है क्योंकि बेसन में गुठलियाँ रहती हैं ना, तो छानने से हट जाती हैं। तो बस इस तरीके से ये मैंने बेसन को छान लिया है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ 2 बड़े चम्मच तेल। यहाँ पे जो मैं स्पून यूज़ कर रही हूँ ये वही वाला है जो घर में खाने में यूज़ करते हैं। फिर यहाँ पे मैंने डाल दिया है चॉप्ड green chilli. इसी के साथ में मैं डाल रही हूँ धनिया पत्ती। अब मैं इसमें डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक यानी salt. तो आप बहुत ज़्यादा भी salt ना डालें क्योंकि आप इसे सब्जी या चटनी के साथ में खाएंगे या दही के साथ में, तो फिर salt ज़्यादा लगेगा। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ chilli flakes. अब अच्छी तरीके से सारे ingredients को मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से हाथों से ही अच्छे से मिक्स करें और बस अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो बस थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एक डो तैयार करेंगे, सॉफ्ट सा। डो को गीला मत करिएगा, नहीं तो रोल करने में आपको दिक्कत होगी। तो बस मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल रही हूँ इसमें और इसका एक सॉफ्ट सा डो तैयार करूँगी। डो को गीला नहीं करना है, लेकिन डो सॉफ्ट रहना चाहिए। तो यहाँ पे मैं सॉफ्ट डो लगाने के लिए इसलिए बोल रही हूँ कि missi roti भी आपकी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होती है अगर आप डो उसका अच्छा लगाएंगे, सॉफ्ट लगाएंगे। तो बस इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के यहाँ पे मैंने डो तैयार कर लिया है। और अगर आपको कभी ऐसा लगता है कि डो बहुत गीला हो गया है तो आप उसमें थोड़ा सा सूखा आटा गेहूं का मिला सकते हैं। तो बस ये डो हो गया है बिल्कुल तैयार और डो बिल्कुल परफेक्ट लग कर के तैयार हुआ है। बिल्कुल भी देखिए स्टिकी नहीं है, गीला नहीं हुआ है, बट सॉफ्ट है। तो बस अब डो को थोड़ी देर के लिए रेस्ट देंगे, कम से कम 15 मिनट के लिए इसे ऐसे ही रख देंगे। तो मैं इसे ढक करके रख रही हूँ 15 मिनट के लिए और 15 मिनट बाद इसकी missi roti बनाएंगे। तो यहाँ पे 15 मिनट हो गए हैं। तो चलिए अब इस डो से बनाते हैं missi roti. तो यहाँ पे मैं चकले में थोड़ा सा सूखा आटा स्प्रिंकल कर रही हूँ और अब मैं इसके पीसेस कर लूँगी बिल्कुल वैसे जैसे आप रोटी के लिए करते हैं, मीडियम साइज़ की बनाने के लिए। और आपने देखा होगा कि missi roti हमेशा छोटी-छोटी सी बनती हैं और देख के ही खाने का उनको मन होता है। तो बिल्कुल आज मैं भी missi roti छोटी बनाऊंगी और हल्की सी मोटी रहती हैं। तो बस अब ये जो मैंने पीसेस किए हैं, पेड़े बनाए हैं, इससे अब बनाएंगे missi roti.
तो मैं इसमें थोड़ा सा सूखा आटा गेहूँ का स्प्रिंकल कर रही हूँ और बस इसे रोटी की तरह ही आपको बेल लेना है। बस आपको रोटी से थोड़ा सा इसे मोटा रखना है। तो बस ये देखिए इस तरीके से आपको रोल कर लेना है और मैंने बहुत ज़्यादा इसे बड़ा नहीं बनाया, छोटा ही बनाया है। तो ये मैंने एक रोल कर लिया और एक और मैं रोल कर लेती हूँ। आप इन्हें रोल करके रख भी सकते हैं और उसके बाद आप एक साथ इन्हें सेक सकते हैं तवे पे। तो कई लोग इसमें प्याज यानी अनियन भी ऐड करते हैं डो में, बट मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मुझे ये इसी तरीके से पसंद है। अगर आप चाहें तो अनियन भी ऐड कर सकते हैं। तो बस अब इसमें पानी लगा लेंगे और जैसे तंदूर में रोटियां बनती हैं ना, वैसे ही तवे में बनाएंगे। जैसे आप घर में तंदूरी रोटी बनाते हैं तवे में, तो बस तवा गर्म हो गया है, इसमें रोटी को डाल देंगे। पानी आपको अच्छे से लगाना है जिससे ईज़िली रोटी तवे में से निकल जाए। तो बस अब जब ये फूलने लगेगी ना, तब इसे आ, सेक लेंगे तवे को उल्टा करके। तो ये देखिए रोटी जो है ये फूल गई है। तो बस अब इसे सेक लेंगे तो तवे को उल्टा कर लेंगे। और इससे missi roti का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। कई लोग तवे पे ही सेकते हैं घी या butter लगा करके, तो उससे एक पराठे का फ्लेवर आ जाता है, missi roti का वो तंदूर वाला फ्लेवर नहीं आता है। तो मैं तो हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ और बहुत टेस्टी बनती है। तो बस ये देखिए सिक करके तैयार है, तो इसे निकाल लेंगे। और ये देखिए कितने अच्छे से ये सिक गई है। तो इसी तरीके से दूसरी रोटी भी बना लेंगे। तो missi roti बनाना बहुत इजी है और ये बहुत टेस्टी लगती है। आप कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी के साथ में इसे खाइए या चटनी के साथ में, दही के साथ में, ये बहुत टेस्टी लगती है, बहुत ही सॉफ्ट बनती है। तो ये देखिए दूसरी रोटी भी फूल गई है। तो बस अब तवे को उल्टा करके इसे भी सेक लेंगे अच्छे से। तो missi roti बनाना बहुत ही इजी है। आप भी अपने घर में बिल्कुल ऐसे ही missi roti बना सकते हैं, आपको भी बहुत आसान लगेगा। तो बस इसी तरीके से मैंने यहाँ पे missi roti बना ली है और मैं गर्मा गर्म missi roti में लगा रही हूँ butter. आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं। butter के साथ में जब इसे सर्व करते हैं तो इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी बनती हैं। आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आप Amazing Kitchen recipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। Thank you for watching video.